अब आपको बताते हैं महाराष्ट चुनाव पर सिंधिया ने क्या बोले हैं केंद्री मंत्री जोत्यादित सिंधिया सुक्रवार साम इंदोर पहुचे है एरपोर्ट पर मेडिया से बात करते हुए उन्होंने उदैपूर मामले में कहा कि दोसियों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए बहाराष्ट की राजनीती में सिंधे फड़नवीस की जोड़ी इतिहास रचेगी इस बार नगरी निकाच चुनावों में ट्रिपल इंजन की सरकार बनेगी क्योंकि हमारी सोस्सका रात्मक है कॉंग्रेस का एजन्डा नहीं है उन्होंने रणजी ट्रॉफी को लेकर कहा कि जो ताज कई सालों से ढूंड रहे थे वह ताज वापस से खिराडियू MPC अधक्ष अभिलास जी संजीवराव सभी ने मिलकर हासिल कर लिया है चुनाव को लेकर कहा कि यह भाजपा का नहीं इंदोर की जन्ता का जंडा है इंदोर के इतिहास संस्कृतिवा भविस्ति का जंडा है जिस जंडे के आधार पर भाजपा का एक-एक कारिकरता इंदोर के विकास के लिए सदयाव संकल्पित रहता है हमें यही संकल्प लेना है कि हमें इंदोर को अभी बहुत आगे ले जाना है हमारी विचारधारा, हमारी पहचान एक मिनी मुंबई की रूप में है लेकिन आने वाले दस्कों में हमारी चाहत है कि हम मुंबई से भी आगे जाएं इसलिए नहीं कि मुम्मणी के साथ कोई प्रत्योगिता है इंदौर में बहुत छमता है रात को सिंधिया ने ब्रिलियंट कॉन्वेंसन सेंटर में इंदौर सहर भाजपा के घोशना पत्र द्रिष्टी का विबोचन किया है इस अउसर पर उन्हों ने कहा कि 20 साल पहले इंदौर की इस्थिति इतनी खराब थी कि लोग यहां से पलायान करते थे लेकिन इसके बाद वरिष्ट नेता कैलास विजवरगी सहीत अब तक भाजपा के महापावर रहे जिससे इंदौर को नई दिसा मिली है जो मैंने कहा ना एक अन्होली अनाय अलायंस एक गड़बंदन जो अधरम का गड़बंदन मना एक ही सोच के साथ की सत्ता हमें चाहिए कुर्सी हमें चाहिए और एक नाच शिंदेजी ने वास्तरिक तोर से स्वरगी आदर्निया बाला साथ जी के पच्चिनों पर चलकर दुबारा विकास प्रगती और विचारधारा के संगम को पिरोने की कोशिश की है और भारते जन्ता पार्टी और एक नाच शिंदेजी दोनों मिलकर महराष्टा में एक सेवा और लोखनमुकी सरकास दावित करें देखे जो घटना उजयपूर में हुई बर्बंता की घटना हुई किसी व्यक्ती का जान लेना किसी मनुश्य का हक नहीं होता और जिस तरीके से ये घटना हुई है हम जितनी भी निंदा करेंगे वो कम हो जो ये घटना राजिस्तान में घटी है ये भी प्रश्चन उठाता है कि किस तरीके की सरकार राजिस्तान में चल लए ना जन्ता की सेवा हो पाती है ना जन्ता की सुरक्षा हो पात